Today the topic is Transaction Properties Transaction Properties also called Acid Properties अपन बात करें कि यहाँ पर वर्ड आता है Acid Properties Acid Properties यह जो Acid Word है वो acronym है किसका Atomicity, Consistency, Isolation and Durability तो यहाँ पर अपन बात करें कि Acid Properties क्या क्या होती है इसका मिनिंग यहाँ पर क्या होता है तो अपन कहते हैं कि Acid Properties किसी भी Transaction के उपर अगर अच्छे से काम करेंगी It means आपका Database क्या होगा Consistent होगा किसी भी Database को Consistent रखने के लिए अपन क्या काम मिलेते हैं Transaction Properties काम मिलेते हैं तो अगर कोई भी Properties अगर अच्छे से वाक नहीं करें It means आपका Database क्या होगा Consistent नहीं होगा करें वो डीटाबेस कंसिस्टेंट होगा तो शुरू करते हैं अपन सबसे पहला आता है वो आता ओटमिसिटी देखें ओटमिसिटी क्या कहता है कि इस प्रॉपर्टी एंशो और आइधर ओल ऑपरेशन की definition ही कहा से निकलती है अपन कहते हैं अपन कहते हैं transaction is a logical unit of work that must be succeed or fail in its entirety it means transaction भी क्या होगा या तो अपने आप में complete होगा या फिर नहीं होगा इसलिए अपन कहते हैं automicity का meaning भी यहाँ पर यही होता है कि जितने भी operation होंगे यह या तो properly reflect करेंगे या फिर नहीं करेंगे जैसे अगर मैं बात करूँ एक transition के अंदर अगर 12 instruction है तो इसका मतलब वो सारे के सारे क्या होने चीए process complete होनी चीए उनकी तो कहने का मतलब यह हो गया कि automicity का meaning यहाँ पर यह होगा कि यह तो complete होंगे या फिर नहीं होंगे तो second thing आती हो वो आती consistency देखे consistency पर बात करने से पहले अपन बात करेंगे isolation and durability उसके बाद में आपन बात करेंगे consistency तो देखो शुरू करते हैं अपन isolation देखो काफी बार यह नाम आपने इन दिनों सुना होगा isolation ward generally इसका meaning होता है akila in the form of transition अपन यह कह सकते हैं कि transition अगर कोई होता है तो उससे किसे दूसरे पर effect नहीं होना चीए अगर अपन बात करेंगे transaction अकिलात हो नहीं सकता database में कि जैसे मालोगर मैं बोलूँ कि मेरे पास ATM है और मैं ATM से पैसे निकालने के लिए जाता हूँ अगर वो ATM ICICI bank का है it means ICICI bank के ATM को अगर मैं लेके जाओंगा वो transaction करूँगा अगर वो एक time पर एक ही transaction होगा it means बाकी सारे क्या होगे hold on होगे तो ऐ practically यह possible नहीं है क्योंकि अगर अगर अपन transaction की बात करें तो अकिला transaction अगर एक ही database में होगा तो देन बाकी सारा क्या हो जाएगा अगर दोनों में कोई इसका result है दोनों केस के अंदर result है वो सेम आ रहा है it means अपना isolation वर्क कर रहा है isolation properties work खर रही है it means अपने यह कहते हैं कि it ensures that each executing transaction execution in isolation कि जितने भी transaction होने चाहिए वो isolation में होने चाहिए it is unaware of other transaction executing concurrently in the data-based system कहने का मतलब यह हो गया है कि जितने भी transaction हो रहे हैं उससे दूसरे transaction पर वोई effect नहीं पढ़ना चाहिए for example अगर मैं बात करूँ कि अगर आप आज किसी restaurant में खाना खाने के लिए जाते हैं आपने वहाँ पर खाना खाया खाना आपको अच्छा लगा आपने बील पे किया आप घर पे आगई next अगर आप अगें जाते हैं वहाँ पर और दस आग भी बैठे होते हैं then आप अगें खाना खाते हो खाना खाते हो बिल पे करते हो और अब घर आ जाते हो आप यह देखते हो कि अगर पहले दिन गए थे और आज आप जा रहे हो इन दोनों में कोई difference है क्या अगर लोग और बैठे हैं तो उससे आपको क्या फरत बढ़ता है तो कहने का मतलब यह हो गया कि transaction उससे किसे दूसरे transaction पर effect नहीं होना चीए यही क्या है isolation है एक और example की बात करते हैं कि अगर मैं railway का ticket book कर रहा हूं तो उसी time उसी time पर हो सकता है कि और बहुत सारे ticket book हो रहे है पर आपको जो ticket कीए जो reservation चीए अगर railway आपको दे रहा है तो फिर आपको क्या दिक्कात है कि कोई दूसरा क्या ticket book कर रहा है वो कहां जा रहा है तो कहने का मतलब यह हो गया कि isolation का meaning यहाँ पर यह है कि जो भी transaction होंगे उससे किसे दूसरे transaction पर effect नहीं होना चीए यही क्या होता है logical isolation होता है तो कहने का मतलब यह हो गया कि isolation का in the form of transaction यह meaning आता है कि transaction चाहे अकेला हो चाह फिर एक साथ बहुत सारे transaction हो इसससे दूसरे transaction पर effect नहीं होना चीए and next आता है बहता durability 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 का meaning यहाँ पर यह है कि this property ensures that after the successful completion of a transaction when a transaction commits the changes made by it to the database persist and remains in the database कहने का मतलब यह होगे in the case of failure भी अपन कहते हैं कि जो भी अपन transaction करते हैं वो durable होना चीए durable का meaning यहाँ पर यह होगा कि यह memory के अंदर persist करना चीए लिगो जैसे अगर आपन बात करें कि जैसे मालो आज मैंने railway से ticket book की है और 15 days बाद में अपनी ticket है मेरे को कहीं जाना है अगर मैं 15 days बाद में अगर station पर जाता हूं महां मेरे को railway का कोई अधिकार आकर बोलता है कि भाईया माफ करो यह तो हम भूल हो गई और यह ticket आपकी book नहीं हुए तो क्या यह सही है तो कहने का मतलब यहां पर यह है कि durable का meaning यहां पर हो गया कि आपका database में जो भी change होता है वो क्या होना चाहिए persist करना चाहिए कहने का मतलब यह है तो कहने का मतलब यह हो गया कि जैसे अगर मैं बोलूँ कि अगर मैंने किया I is equal to 16 से मैंने I is equal to 20 कर दिया तो क्या I is equal to 20 memory के अंदर होना चाहिए है होना चाहिए है कहने का मतलब यह हो गया कि जितने भी changes होते हैं वो अगर memory के अंदर रहेंगे in the case of failure भी then वो क्या होगा durability होगा तो durability अगर किसी भी database पर अच्से SAY प Punjvan कर रही हिए यह property अगर किसी भी справа पी किसी बीस पर अच्छे से work कर रही अब कर रही है अपका database क्या होगा आपका database consistent होगा ओके अब hanya tayा करते हैं लास्ट में बात करते हैं वो करते हैं अपन consistency के consistency अगर अपन बात करें तो consistency का मतलब यहां पर होता है कि आपका जो database है वो before and after the transaction क्या होना चाहिए consistent होना चाहिए तो कहने का मतलब यह है कि अगर आपकी तीन properties अच्छे से work कर रही है आपका database consistent होगा तो consistency का मतलब यहां पर यह है कि बाकी three properties other three properties है वो अच्छे से work कर रही है तो आपका data consistent होगा तो कहने का मतलब इतना ही है कि जैसे अगर मैं करता हूँ a plus b equal to b plus a तो अब आप इसमें a में कुछ भी add करते हो तो बी में कुछ भी minus करते हो लास में अपका क्या आना चाहिए a plus b is equal to जो values है वो भी वो किसके परावर होनी चाहिए b plus a के परावर होनी चाहिए कहने का मतलब अगर मैं लिखता हूँ a plus b equal to b plus a और फिर मैं इसमें कोई भी changes करता हूँ लास के अंदर अगर मैं बोलूँ कि a plus b और b plus a का answer अगर same हाता है इसमेंस आपका database क्या होगा consistent होगा इसका मतलब यह है कि अगर अपना database में है उसके अंदर अपन transaction t करते है तो before and after the transaction आपका database है वो अगर consistent है then वो क्या होगा consistency होगा it means कि यह properties consistency क्या कहती है consistency कहती है कि before and after the transaction आपका database क्या होना चाहिए consistent होना चाहिए तो देखिया आपन कहता है कि this property ensures that the database remain in a consistent state before the start of transaction and after transaction is over तो कहने का मतलब यह होगया कि transaction properties यह four properties अगर किसी भी transaction पे अगर अच्छे से work करें it means आपका database क्या होगा consistent होगा यह question हमेशा दो number का पूचा जाता है और हर बार यह four properties आपको नहीं पूचेगा यह किसी भी properties को आपसे पूच सकता है one यह two properties को हमेशा board के अंदर पूचा जाता है तो इसे थोड़ा सा अच्छे से तयार करें okay thank you